असलाम गुम चील तो आज की श्किर मुर्य टौपिक अभशे अब不好 ऐम प्रॉटाकोल स्ञहलों असलाम अलेकम स्ञेश्य इन टू ए टू में यूज तो प्रोटोकॉल प्रोटोकोल्स यहाैं स्जानिक हो तो और स्टेंडर्स के हैं स्टेंडर्स वो चीज है जिनके उपर रूल्स डिपेंड करते हैं फिक हो गया अब प्रोटोकॉल क्या चीज होती है इसको हम थोड़ा देख लेते हैं इनी कंप्यूटर नेटवर क्मुनिकेशन उकर लोगने यहां पर देख लेजिए हैं अब क्या काम होता है अब हमने क्मिनिकेशन लगाकर किया चिए अब कुछ रूज हैं और an Regulations होती में इसके में तीन टाइप सोती है कौन सी होते हैं इसके एलिमेंट से एक संटेक्स है और स्मेंटेक्स है और टैमिंग से तो देखते संटेक्स के अंदर क्या चीज आती है यह मारा पहला संटेक्स है डिटर्म संटेक्स रफो टू डिस स्ट्रक्ट्चर आफ दिफॉर्म अब सेचेजर और यह की चीज होगी ना जिसके जरह के दिटा वह प्रेजन्ट किया जाता है पेश किया जाता था कि मुनिकेशन में ठीक है दूसरी चीज़ जो वह semantics है अब semantics के दिवाड semantics refers to the meaning of each section of bits, ठीक है अब जब data शेर किया जाता है तो वो bits की सुरत में जहर सी बात है, शेर किया जाता है अब हर bit का अलाधा से मतलब होता है, जैने फर्स्ट bit इस चीज़ के लिए, फर्स्ट bit किसी और चीज़ के लिए थार्ड और के लिए तो जो bits को रिप्रेजेंट किया जाता है वो किस सेक्शन काता है वो semantics में होता है, ठीक है इस रिजो इस के important चीज़ है और timing, ठीक है, communication के अंदर timing एक important चीज़ होती है और protocol की भी एक third की है और important, the timing refer to the two characters when data should be sent and how fast they can be sent यानि इसके अंदर दो इस चीज़ें जो है, देख जाते हैं data send करना है और कितना fast, कितना तेज़े से send किया जा सकता है मतलब इसकी timing कैसे में इलूम होगी यानि एक device से हमने किसी और device में जब data send किया है तो उसको fast से fast होना चाहिए यानि तेज से तेज होना चाहिए जितना ज्यादा तेज होगा उसकी timing अच्छी होगी उतना है उसकी communication ज्यादा बेतर होगी ठीक है यह protocols था दूसरी जो आज किया है वो चीज है मारे standards standards मैंने आपको पहले भी बताया protocol के साथ protocols क्या होते है ठीक है standards क्या होते है वो चीज होती है standards जीन के ओपर जो rules के ओपर implement होते है यानि कोई कुछ ऐसी चीज भी तो होती है यानि जीन के under rules बनाया जाते है तो वो जो चीज होती है standards के मुक्तलिफ टाइप्स होती है वो भी हम देखते है standards are essential in creating and maintaining an open and competitive market for equipment manufacturers and in grunting national अब ये इसके detail बता रहे हैं कि ये मुक्तलिफ टाइप्स को होते है ये इसलिए होते हैं ये इसलिए होते हैं अगर फ़र्ज के एक standard हो तो वो फ़र्ज कि एक जो organization अपना communication कर रही उसे चाहिए होगा दूसरी चाहिए होगा अब जो organizations are different countries के अंदर तो वो सब को एक standard नहीं चाहिए होगा और organization के लिए different standards होगा इसलिए मुक्तलिफ standards बनाया जाते हैं जिनके अंडर फिर रोल्स बनाया बनाया जाते हैं ठीक हो गया ये तो इसके भी जो standards के भी एक दो types हैं पहले टाइप है इसकी defacto ठीक है defacto का मतलब क्या होता है by fact ठीक है और by convention ठीक है दूसरी इसको इसकी जो type है वह है डीजियोर इसका मतलब क्या जाता है by law अब इसके अंदर क्या है convention भी आ जाती है और by law भी आ जाती है यानि जो standards है ये दो terms के हो सकते हैं लेकर वो जो types हैं किन के अंदर होती हैं सिर्फ दो types के अंदर होती हैं वो कांट से एक defacto एक डीजियोर है ठीक है यानि by conventions और by law अब defacto कांट से होते है standards standards इसको मैं थोड़ा highlight कर देता हूं standards that have not been approved by an organized body but have been adopted as standards ठीक है कि अब जो defacto हैं ये आपको इसकी समझ आगी मजीद explain करने के बाद हैं कि ये अप्रूब तो नहीं होते किसी organization या organized body की तरह से लेकर इसको फिर भी as standard लिया जाता है डाप्ट किया जाता है जो दूसरी है दो standards have been legalized by an officially organized body अब इन दोने में फरक किया है कि जो defacto है ये अप्रूब नहीं होता और जो डीजी ओर है ये अप्रूब होते हैं ये इतना इनका फरक है अब जो standards organization है इनकी types हैं अब इनकी types क्यों बनाएगी क्योंकि मैं आपको पहले बिता चुक है हर organization को एक ही type क standard नहीं चाहिए होता है मुक्तलिफ types की चाहिए होते हैं इसलिए उनके लिए फिर organization मुक्तलिफ है जो requirement को पूरा करती हैं ठीक है तो हम देखते हैं अब जो standards हैं वो भी किसी के अंडर तो बनाया जाते हैं वो किनके अंडर बनाया जाते हैं कौन सी चीज़े मद्दे नज़र रखे जाते हैं standards are developed through the cooperation of standards creation committees, forms and government regulatory agencies मतलब यह चीज़े हैं इनके अंडर यह standards बनाया जाते हैं यह इनकी नगरानी करते हैं ठीक है अब इनकी कौन सी टाइप है इसकी जो पहली टाइप है वो है international organization for standardization जिसकी जो पहली टाइप है international organization for standardization इसे short term क्या कहते हैं ISO ठीक होगा मैं इसको मजीद explain नहीं कर करने वाली नहीं बस आपने यह नाम याद रखना है short term में इसको याद करना ISO क्यों कि यह मरूजी में हैं वगारा एम सीक्यूस एक्विस वगारा हम पूछे जा सकते हैं इसके explanation नहीं पूछी जाए कि दूसरी जो इसकी टाइप है मेन टाइप है वह कौन सी है international telecommunication union telecommunication standards sector याई टी यू और टी ठीक है अब इसको थोड़ा सा आप खुद भी पढ़ लीजिए गां इनके अंदर मजीद और टाइप सेंट जैसे सी सी आई डबल टी ठीक है और फिर हमारे पास जो दूसरी और अगली मेन आहम चीज है वह American national standards institute nc से कहेंगे IEEE कहेंगे IEEE का एक्सप्लेइन किया जाएगा फिर मारा जाता है EIA ठीक है अब यह टाइपस आपने याद रख लेने सिर्फ इनके नेम्स काफी है याद रखने के लिए और इसकी एक्स्प्लेशन की ज़रूरत नहीं अगली चीज़ वह इसमें है फॉरम्स टेली कमिनिकेशन टेकनोलोजी चीज़ जाइन कि एक्थR प्रॉ सॉवर्थर इसक्टब्स तो तो रिप्रफ्य क्टेशन और स्टंडर्शन प्रॉसंगा ज्बाएशन टेखलि भी फिर स्टंडर्शन की बच्टब्स्ट इसक्टब्स्ट, सब्स्ट्राइशन मनी पेलाइसन ट्रे बबद्स्ट दॉस्ट कि इसमें उब ज्यादा मेज़िक एक्सप्लेइशन करने वाले चीज़ नहीं है जो फॉरम्स वगएरा यह स्टेंडर्स की तरह ही होते हैं मतलब स्टेंडर्स जो हैं वो किसी ने किसी फॉरम के लिए ही काम करते हैं उनके अंदर काम किया जाते हैं इनका भी ठीक हो गया फिर है regulatory agency आप यह जो चीजह कह रहे हैं ना मतलब जैसे फॉरॉम्स बगारा हैं यह क्या चीज़ होते हैं जैसे हैना committees है फॉरॉम्स रेगुलेटर एजन्सी यह वह चीजह होती हैं जिन्होंने standards को control करना होते हैं मतलब जिनके अंदर standard जिनके अंडर standard जो हैं वह बनाया जात हैं एकांट्स मेरेजमेंट होते हैं आपको याद ओक फॉरॉम्स रेगुलेटर एजन्सी जो पर आम इसको पाट भी चुक हैं ठीक हैं अब जो ए इंटरनेत स्टेंटर्स हैं मरा आगली चीज़ ए अन इंटरनेत स्टेंटर इस थोरॉली थे स्टेस्टिकेशन दाट इस उ अब यह आपने एक दाफ़ा खुद इसको पढ़ लेना है ज्यादा इंपॉर्डन नहीं चीज़ है लेकन वह जो है एक फॉर्मिल्टिक तो पीस से देख लेना ठीक हो गया तो यह था हमारा आज का लेक्चर और हमारे जिब ओक है उसका यह पहला चैप्टर भी आज हो रहा है तो मिलते हैं अगले लेक्चर में